खबर गया से है जो हम रिष्णूपत थाना छेतर के बैतरणी तलाप समीब लबकुमार के घर पर अपराधियों ने चड़ कर जानलेवा हमला किया है घायल सिकायत लेकर थाना पहुचे तो थाने के अधिकारियों द्वारा संग्यान नहीं लिया गया घायल व्यक्ती ने वरिये पुलिस अधिक्षक को फोन से सिकायत किया तो इलाज के लिए सदर अस्पताल भेजा गया है आपको बता दे कि इन दिनों गया में अपराधियों का मनोबल बढ़ता जा रहा है और पुलिस मुख दरसक बनी हुई है तो अरित कारिवाही करने में विलम्ब किया जाता है दूसरी ओर थाना से महज 500 मीटर की दूरी पर अपराधियों द्वारा लब कुमार के घर पर मार्क वीट करना बिहार में मुख्यमंत्री नितीस कुमार के सुसासन को अगूठा दिखाने से अपराधी बाज नहीं आ रहे हैं एक तरफ इस थानी थाना के अधिकारी उद्वार अफरात्मी की दर्च करने में लगभग तीन दिन बिज जाते हैं जब पेडित व्यक्ति ने वरिष्ट पुली सदिक्षक कार्याले जाक कर मिला तो सस्पी ने थाना प्रभाली को कारेवाही करने का आदेश दिया बच्चे को उठाने का किड्नेप करने का प्रियत्न किया मैंनों उसको बचाने का कोसिस किया बचाने के क्रम में धात लगाए अपराधियों ने हत्या की कोसिस की और लाठी डंडा से मेरे सर पर आँख पर बहुत भेंकर प्रहार किया उसमें से एक अपराधी सानू सोनार जो मैयूर बिहार कॉलनी का रहने वाला है पिता रामू सोनार वो साथ जन्वरी को भी हमारे घर में 30-35 अपराधीक तत्वों के साथ घुसा था साथ जन्वरी को संदेया साड़े पांच बजे इसकी सूचना मैंने विशनू पत्थाने को लिखित में और रिसिविंग मांगने का भी प्रयास किया लेकिन विशनू पत्थाना ने मामला दर्ज नहीं किया आठ जन्वरी को मैं SSP ओफिस आया SSP ओफिस में साभ से मुलाकात मतलब पहले भी कर चुके हैं मैंने किसी तरह को को कोई करवाई ठाना के दवारह नहीं किया जा रहsınız इसैं थाना ज्यवागत में आप रादियों के साथ उनका मिलि भगत है क्योंकि उनका जो प्रतिकिर्या है हमारे आवेद्देने पर वह प्रतिकूल प्रतिकूल इससे अपराधियों का मन बढ़ते चला जा रहा है और इस तरह की घटनाएं को अंजाम देने में खाकी परदी पर मेरा विश्वास उठ रहा है अभी मैं सस्पी साब के पास अपनी गुहार लगाने आया हूँ कि मेरा मामला नहीं दर्ज किया जा रहा है और अपराधियों की गिरफ्तारी नहीं की जा रही है और वो घर में घुश करके अपराध को अंजाम दे रहे हैं मेरा नाम लवकुमार पूर ब्रमस तलाव मालनपूर थाना विश्णूपत